लास्ट फ्राइडे को बॉक्स ऑफिस पर अनिमल और sam bahadur दो फिल्में रिलीज हुई। अनिमल के सामने सैम काफी अच्छी साबित हुए और बायोपिक सब्जेक्ट और कम बजट और इक्वल प्रमोशन के बावजूद सैटरडे और संडे को इसके शो लगभग फुल थे। हालांकि अनिमल में ज्यादातर ऑडियंस यंग थी, जबकि sam bahadur में मिडिल एज और सीनियर सिटीजन्स की संख्या सबसे ज्यादा थी। ये जनरेशन जानती थी कि sam manekshaw कैसी हस्ती थे। दरअसल इंडिया की यंग जनरेशन को भी sam bahadur फिल्म भी देखनी चाहिए। कुछ यूथ ने इस फिल्म को न देखने का कारण बताते हुए कहा कि अगर आप नहीं जानते कि sam bahadur कौन है तो उनकी फिल्म क्यों देखें। ऐसे सभी सिटीजन्स से कहना कि आप नहीं जानते कि sam bahadur क्या थे, इसलिए आपको ये फिल्म देखनी चाहिए। sam bahadur जैसे सोल्जर्स की वजह से ही हम यानी इंडिया आज दुनिया में अपनी जगह बना पाए हैं। हमें ये जानकर गर्व महसूस होता है कि क्रिकेट मैच में पाकिस्तान को हराने में किस क्रिकेटर का योगदान रहा है, लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि आज की नई पीढ़ी यह जानने की जहमत भी नहीं उठाती कि वॉर में पाकिस्तान को कौन धूल चटाता है। यहाँ तक कि हमारे सिलेबस में भी sam bahadur चैप्टर या उनके नाम पर कोई सड़क या पुल नहीं है। फिल्म sam bahadur देखने का आपका मजा खराब न हो, इसके लिए जरूरी था कि फिल्म रिलीज होने के बाद उनका साथ देकर उनकी बहादुरी, उनके निडर विचारों और योगदान का परिचय दिया जाए, क्योंकि अनिमल की तो मूवी लवर्स और रिव्यूअर्स के बीच खूब चर्चा होगी, लेकिन सैम को उतनी जगह नहीं मिलेगी। sam manekshaw पारसी थे। उनका जन्म 3 अप्रैल 1914 को अमृतसर में हुआ था। उनका परिवार अमृतसर से पहले गुजरात के वलसाड में रहता था। अमृतसर में कुछ साल बिताने के बाद sam manekshaw ने नैनीताल के शेरवुड कॉलेज से पढ़ाई की। sam manekshaw बहुत फ्लुएंटली पंजाबी बोल सकते थे। कॉलेज में और बाद में इंडियन आर्मी में कई सिख सोल्जर्स के साथ उनकी दोस्ती रही। अपने करियर के शुरुआती सालों में सैम सिख सोल्जर्स और इन्फेंट्री बटालियनों में तैनात थे। बाद में भी उनके पंजाबी दोस्तों से मिलना जुलना रहता था और पंजाबी भाषा पर उनकी पकड़ एक सच्चे पंजाबी नागरिक की तरह बनी रही। एक भाषण के दौरान उन्होंने गुजराती दर्शकों की परवाह किए बिना कहा कि सेना में दशकों बिताने के कारण वो पंजाबी, मराठी और कुछ साउथ इंडियन और नेपाली भाषाएं समझते हैं, लेकिन गुजराती भाषा में कच्चे थे क्योंकि सेना में वह गुजरातियों के संपर्क में ज्यादा नहीं आए थे। वैसे तो उनका नाम sam manekshaw था, लेकिन 1953 से उन्हें गोरखा राइफल्स के कर्नल के रूप में अपॉइंटेड किया गया और गोरखा सोल्जर्स ने प्यार और सम्मान के साथ उन्हें बहादुर नाम दिया और वह sam bahadur manekshaw बन गए। वे गोरखा सोल्जर्स की वीरता और देशभक्ति से इस हद तक प्रभावित हुए कि उनकी फेमस लाइन याद आती है। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि अगर कोई मुझसे कहता है कि मैं मौत से नहीं डरता, तो या तो वो शख्स झूठ बोल रहा है या फिर वो गोरखा सैनिक है। 1937 में वे एक प्रोग्राम में भाग लेने के लिए लाहौर गए, जहां उनकी दोस्ती सिल्लो बोडे से हुई। 2 साल तक दोस्त रहने के बाद 1939 में उन्होंने शादी कर ली। मानेकशॉ ने अपने करियर में ब्रिटिश इंडियन आर्मी के हिस्से के रूप में सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भाग लिया और उनकी बहादुरी से प्रभावित होकर ब्रिटिश आर्मी चीफ ने उन्हें रॉयल क्रॉस से सम्मानित किया। इसके बाद 1947 का इंडिया पाकिस्तान वॉर, 1962 का इंडिया चाइना वॉर, 1965 का इंडिया पाकिस्तान वॉर और 1971 में उन्होंने इंडिया पाकिस्तान वॉर में निर्णायक विनिंग रोल निभाया, जिसने बांग्लादेश देश को जन्म दिया। उन्नीस में उन्हें इंडियन आर्मी का चीफ अपॉइंटेड किया गया और उनके पेशेंस और स्ट्रैटेजिक फोरसाइट से इंडिया ने 1971 का वॉर जीता। 1973 उनकी एक्स्ट्रॉर्डिनरी मिलिट्री सर्विस के लिए उन्हें फील्ड मार्शल के रूप में सम्मानित किया गया था। वो इंडिया के पहले ऐसे सोल्जर थे। आइए नजर डालते हैं उनके टेन्योर के कुछ मामलों पर। जवाहरलाल नेहरू की तबीयत खराब हो गई थी। जब भी उनकी मौत की अनाउंसमेंट की गई, तब इंडियन आर्मी चीफ को डाउट था कि नेहरू की मौत की खबर से नई दिल्ली में अशांति या अराजकता फैल जाएगी। आर्मी चीफ ने अंबाला और आगरा में तैनात उन सोल्जर्स को दिल्ली ट्रांसफर करने का ऑर्डर दिया जो अपने कैंप्स की सुरक्षा के लिए खारपग में रह रहे थे। इस कैंप्स का चीफ sam bahadur था। उन्होंने अंबाला और आगरा को इस तरह बिना आर्मी के छोड़ना सही नहीं समझा। sam manekshaw ने इसका विरोध किया, लेकिन आर्मी चीफ ने उनसे कहा कि मेरे आदेश का पालन करो, मुझे आपकी सलाह की जरूरत नहीं है। sam manekshaw ने खेदपूर्वक सोल्जर्स को अंबाला और आगरा से दिल्ली ट्रांसफर कर दिया, लेकिन अपने सीनियर्स को एक लेटर भी भेजा जिसमें कहा गया कि वह इस कदम से सहमत नहीं है। नेहरू की मृत्यु के बाद कोई अनप्लेजेंट इंसिडेंट नहीं हुआ, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने इस बात की जांच शुरू की कि सोल्जर्स को अंबाला और आगरा से दिल्ली क्यों ट्रांसफर किया गया था। सीनियर ऑफिसर ने इसके लिए sam manekshaw को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने अपना विरोध किया हुआ लेटर बताया, लेकिन उसे खारिज कर दिया गया। इतना ही नहीं बल्कि उन्हें ईस्टर्न कमांड में तैनात कर दिया गया, जिसे सजा माना जाता था। sam manekshaw का अप्रोच ह्यूमैनिटी वाला था। 1971 के वॉर में पाकिस्तान की इंडिया के हाथों करारी हार के बाद लगभग नब्बे हजार पाकिस्तानी सोल्जर इंडिया के कंट्रोल में थे। उन्हें स्पेशल फॉर्म से बनाई जेलों में रखा गया। उनमें से कई वॉर में घायल हुए थे और उनका इलाज चल रहा था। मानेकशॉ समय समय पर इस जेल कैंप में ये देखने के लिए जाते थे कि पाकिस्तानी मिलिट्री कैदियों को बेसिक फैसिलिटीज मिल रही है या नहीं। वे पाकिस्तानी सोल्जर्स से पूछते थे कि तुम्हें साफ पानी और खाना मिलता है ना? जिस गद्दे पर आप सोते हैं उस पर मकड़ियां या कोई अन्य जीव तो नहीं है ना? यदि कोई पाकिस्तानी सोल्जर्स उनसे मच्छरदानी मांगता तो वे तुरंत उसकी व्यवस्था कर देते थे। पाकिस्तानी सोल्जर्स उनके इस हद तक प्रशंसक थे कि वे उन्हें घेर लेते थे और उनसे बातें करते थे। सोल्जर्स का कहना था कि अब हमें ये रहस्य पता चल गया है कि इंडिया ने वॉर क्यों जीता। आप जिस ह्यूमैनिटेरियन पर्सपेक्टिव से हमसे मिलते हैं, हमदर्दी से बातचीत करते हैं और रिस्पेक्ट देते हैं, उसकी कंपेयर में हमारे साहब हमारे साथ ऐसा व्यवहार करते हैं मानो हमें तुच्छ समझ लिया गया हो। हमारे साहब के ऐसे बिहेवियर के बाद हमें अपनी जान देने की प्रेरणा कैसे मिल सकती है? जब आप आर्मी चीफ हों तब आपके दयालु व्यवहार से कोई भी आपके और आपके देश के लिए जान न्यौछावर कर सकता है। अपने फेलो सोल्जर्स की वार्निंग के बावजूद मानेकशॉ अपने प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स के बिना पाकिस्तानी सोल्जर्स से मिले। एक बार ऐसा हुआ कि जब मानेकशॉ दिल्ली कैंटोनमेंट के मिलिट्री हॉस्पिटल के दौरे पर थे तो एक पाकिस्तानी कर्नल जो बंदी था और अस्पताल में इलाज के लास्ट स्टेप से गुजर रहा था, उनके बिस्तर के पास गया और प्यार से उसका हाल चाल पूछने के बाद कहा, मैं तुम्हारी कोई विशेष सहायता कर सकता हूँ? पाकिस्तान के कर्नल ने कहा कि मैं कुरान पढ़ना चाहता हूँ, क्या आप इंतजाम करेंगे? sam manekshaw को तुरंत याद आया कि राजपूताना की रेजिमेंट में कुछ मुस्लिम सोल्जर भी थे। थोड़ी देर बाद पाकिस्तानी कर्नल के हाथ में कुरान थी। इन पाकिस्तानी सोल्जर को इंडिया ने पाकिस्तान को लौटा दिया था, लेकिन पाकिस्तान जाकर सोल्जर ने मानेकशा के व्यक्तित्व के बारे में परिवार और समाज में प्रचार प्रसार किया। सैम पाकिस्तानी सोल्जर के लिए हीरो थे। sam manekshaw कहते थे, मुझे कॉमन सेंस वाला कोई भी यंग मैन या वुमन दीजिए और मैं उसे ट्रेन करूंगा और एक महान लीडर बनाऊंगा। leadership की क्वालिटी डिसिप्लिन से आती है। यंग जनरेशन को एक मंत्र दिया जाना चाहिए कि जो भी करो उसमें लग जाओ, पूरे मन से करो। जो अधूरे मन से काम करता है वो चमकता नहीं। यूनिवर्सिटी में भाषण देते समय उन्होंने कहा कि जीतने के पक्के इरादे से कोई भी काम करे। वे पॉलिटिशियंस के लेवल को किसी भी देश का दुर्भाग्य मानते थे। वो पब्लिकली मजाक करते थे कि देश के डिफेंस मिनिस्टर को मोटा और मोटर के बीच, बंदूक और होवित्जर के बीच और गोरिल्ला और गुरिल्ला के बीच का डिफरेंस भी नहीं पता होगा। इसके बाद उन्होंने अपने एक भाषण में कहा कि एक मिनिस्टर को अपने डिपार्टमेंट का नॉलेज डेवलप करना चाहिए। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को आर्मी के तीनों डिपार्टमेंट में इस्तेमाल होने वाले हथियारों, जहाजों और उनकी मॉडर्निटी तथा भविष्य की दुनिया की जानकारी होनी चाहिए। मिनिस्टर को खुद इस हद तक नॉलेज डेवलप करना होगा कि वह पड़ोसी देशों के इरादों, सीमाओं, दबावों और स्ट्रैटेजी में अपनी स्ट्रैटेजी दिखा सके। अपनी कई कमेंट्स के बावजूद वह नेहरू और इंदिरा गांधी दोनों में विश्वास करते थे। वो इंदिरा गांधी से डायरेक्टली मिल सकते थे। इंदिरा गांधी के पति फिरोज गांधी पारसी थे, इसलिए अगर इंदिरा गांधी को किसी बात पर जोर देकर समझाना हो तो वे उनका इंट्रोडक्शन स्वीटी कहकर करवाते थे। उनसे इतनी नजदीकियां और प्रेम के कारण आर्मी, ऑफिशियल और यहां तक कि नेताओं में भी जेलस लोगों की एक बड़ी संख्या थी। उन्नीस सौ बासठ में चाइना के खिलाफ वॉर के दौरान ऐसे लोगों द्वारा उन पर कुछ आरोप लगाए गए थे। उस वक्त defence minister V K Krishna Menon उनके पीछे पड़ गए। मानेकशा के खिलाफ वेस्टर्न कमांड के लेफ्टिनेंट जनरल दौलत सिंह की चेयरमैनशिप में एक जांच समिति बिल्ड की गई, जिसमें कुछ भी साबित नहीं हुआ और कुछ महीने बाद जांच समिति के हेड दौलत सिंह की एक प्लेन क्रैश में मौत हो गई और मानेकशा को उनकी खाली जगह को भरने के लिए प्रमोटेड किया गया। मानेकशा इंडियन और पाकिस्तानी सोल्जर्स के बीच भी बेहद रेप्यूटेबल और पॉपुलर थे। पाकिस्तान के चीफ याह्या खान को एहसास हुआ कि वह हार के कड़वे दर्द को कभी नहीं भूल सकते, लेकिन सालों बाद पाकिस्तान के late former president Ayub Khan के बेटे गौहर खान मानेकशा को इंडिया की नज़रों में नीचा दिखाने के लिए इतने नीचे चले गए कि उन्होंने पाकिस्तान टीवी पर एक इंटरव्यू में आरोप लगाया कि मानेकशा ने मेरे पिता को एक स्ट्रैटेजिक मैप 50,000 में बेच दिया था, जिसमें था कि इंडिया किस तरह से पाकिस्तान पर हमला करेगा। हालांकि मानेकशा की प्रतिभा इतनी ऊंची थी कि इंडिया में हर कोई उस पर हंसता था। इस आरोप के वक्त sam manekshaw चौरानवे साल की उम्र में खराब हेल्थ के कारण वेलिंगटन में आराम कर रहे थे। इंडिया के तत्कालीन मिलिट्री जनरल ने गौहर खान का मजाक उड़ाते हुए यहां तक कहा, अगर ऐसा है तो तुम्हें और ज्यादा शर्म आनी चाहिए क्योंकि तुम्हें पूरी जानकारी थी कि हम कैसे, कब और किस रास्ते से हमला करेंगे, फिर भी तुम युद्ध हार गए।
मानेकशा कच्चे कान वाले, जेलस अथवा स्वाभिमान विहीन इंसान को देश के लिए बोझ मानते थे। यदि उन जैसे परफेक्ट हैंड और हाई रैंकिंग वाले देशभक्त को ऐसे लोगों के इल्जामों का खामियाजा भुगतना पड़ा तो नॉर्मल इंसान की क्या सिचुएशन होगी। अगर उनकी जगह कोई और होता तो अपसेट हो जाता और सोचता कि यह देश उनकी वफादारी के लायक नहीं है। लेकिन मानेकशा को लगता है कि मुझे इंडियन आर्मी के मेडल्स की भी परवाह नहीं है, मुझे ऐसे लोगों की कोई परवाह नहीं है, मैं देश के लिए समर्पित हूँ। उनका कहना था कि चापलूस की तरह व्यवहार करने वाले लोग देश की सुरक्षा या प्रगति के लिए खतरनाक हैं, क्योंकि उनमें से कुछ नेता, सेक्रेटरी और यहाँ तक कि फील्ड मार्शल भी बन जाएंगे। हमें कभी भी ट्रू क्वालिटी नेता नहीं मिलेगा, न केवल राजनीतिक नेता के मामले में बल्कि पर्सनल या पब्लिक सभी फील्ड में ऐसे लोगों को हाई पोजीशन मिलेगी और कुल मिलाकर देश को नुकसान होगा। टीम के मेंबर ये जानते हैं कि आप टीम के लीडर हैं, आप हमारे कैप्टन हैं, भले ही आपको कुछ भी न पता हो, इसलिए वे मेंबर अपने लीडर से नहीं टकराएंगे। उन्होंने एक सजेस्टिव बात कही कि किसी भी फील्ड या सब्जेक्ट में नॉलेज प्राप्त करने या हासिल करने के लिए गहराई से स्टडी करना होगा। अब हमें ऐसे बुद्धिमान लोग नहीं मिलते क्योंकि अब किसी के पास समय नहीं है। टेक्नोलॉजी ने हमें इंफॉर्मेशन की ओर मोड़ दिया है। अब हम जिस तेजी से बदलती दुनिया में रह रहे हैं उसमें नॉलेज प्राप्त करना कठिन है। और अंत में इंदिरा जी ने 1971 में एक दिन अचानक sam bahadur को एक बेहद गुप्त बैठक में बुलाया और जून में पाकिस्तान के खिलाफ वॉर शुरू करने का आदेश दिया। इंदिरा का जलवा या प्रभाव इतना था कि कोई भी इंदिरा जी के खिलाफ या किसी और के होते हुए अपनी बात नहीं रख सकता था। लेकिन sam bahadur ने कहा, स्वीटी, मैं नवंबर में वॉर के अंत में 100% जीत की गारंटी देता हूँ। यहाँ तक कि इंदिरा जी ने भी सैम बहादुरी को उनकी स्ट्रैटेजिक प्रेजेंटेशन को सलाम किया होगा कि अगर हम जून में लड़ेंगे तो हम उस हद तक सफल क्यों नहीं होंगे। इंडिया के इतिहास में अहम मोड़ लाने वाले इस किस्से को देखने के लिए आपको फिल्म sam bahadur देखनी होगी।